ओम नमह सिवाई अगर आप यह जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा इस वेडियो के अंत में आपके आने वाले तीन दिनों का अनोखा टोटका है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें साथ में चेनल को सबस्क्राब कर दें और वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके सुवास्त के बारे में मित्रों सुवास्त के दृष्टी कोन से आपका शमय सामान्य से थोरा सा नीचे है दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक नसा पान करते हों धुम्र पान करते हों या सराब का सेवन करते हों तो आने वाले समय के दोरान इन चीजों को आपको छोरना होगा इन चीजों को आपको त्याग ना होगा अन्यथा आपके सुवास्त के मामलों में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका समय सामान ने रहेगा न जियादा बेहतर न जियादा खराब मित्रों आने वाले समय के दोरान अगर आप अपने फिजूल खर्ची पे अपने फालतू के खर्चों पे कंट्रोल कर लेते हैं तो आपका आने वाला शमय सांदार हो जाएगा वैसे अगर आपके घर पड़ीबार की बात करें तो घर पड़ीबार के द्रिष्टी कौन से आपका समय सामान ने तोर पे बहुत जियादा बेहतर और सांदार है मित्रों आने वाले समय से पहले अगर आपके घर पड़ीबार में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या था तो उस पड़ेशानी को आपको खत्म करना होगा क्योंकि आने वाले समय के दौरान इस काम को करने में आपका समय आपका शाथ अबश्य देगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के द्रिष्टी कौन से आपका समय आपका शाथ नहीं देगा आने वाले समय के दौरान छोटी मोटी बातों को लेकर आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ आपका नोक जोग होगा आपका बहस होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दोरान किस उपाई को आजिमाने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदार होगा मित्रों टोटका बहुत ही जयादा सामानी है आने वाले समय के दोरान आप अशनान ध्यान करने के बाद मादुरगा की पूजा करें अपने पूजा पाठ से आप मादुरगा को खुस करने का पडियास करें अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपका आने वाला समय सांदार हो जाएगा तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें इस वेडियो के नीचे जै मादुरगे कमेंट कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वेडियो में धन्यवाद जै सियाराम राधे राधे